पेट्रोल डीजल उभखताओं के लिए आपको बता दे राहत की खबर पेट्रोल और डीजल के दामों में गिरावट आई हैं पेट्रोल 15 पैसे और डीजल 16 पैसे सस्ता हुआ 108 रुपए 5 रुपए प्रते लीटर पर पेट्रोल के दाम पहुँचे है पेट्रोल और डीजल के दामों में आपको बता दे की राहत बिलती जारी है उभखताओं को पेट्रोल और डीजल के दामों में गिरावट आई है ये कहीड़े कहीव भूगताओं के लिए एक राहत भरी खबर सामने आ रही है पेट्रोल 15 पैसे और डीजल 16 पैसे सस्ता हुआ है 108 रुपए 5 पैसे प्रति लीटर पर पेट्रोल के दाम बहुत चुके है 98 रुपए 14 पैसे प्रति लीटर पर डीजल के दाम स्पीड पेट्रोल के दाम हुए 111 रुपए 55 पैसे प्रति लिटर पेट्रोल और डीजल के उभगताओं के लिए रहत भरी खबर सामने आ रही है लगतार पेट्रोल और डीजल के दामों में बढ़ोतरी देखने को मिल रही थी लेकिन अब पेट्रोल और डीजल के दामों में गिरावट आई है और इसी खबर पर अधिक अबडेट के साथ हमारे समधाता बिके शर्मा फॉन लाइन पर जूट चुके है पिछले कुछ दिनों से लगतार पेट्रोल और डीजल के दामों में गिरावट आई है यह कहिने के उभुगताओं के लिए अच्छी खबर पायूशिय से मामूली राहत कह सकते हैं क्योंकि जो डीजल के दाम है वो 5-6 दिन से कम हो रहे थे लगतार और पेट्रोल के दाम ठमे होए थे लेकिन अब पिछले दो दिन से पेट्रोल के दामों में भी कमी आई है लेकिन बड़ा सवाल यही है कि पिछे साल जून से जो 70 रुपे लीटर के करीब पेट्रोल था वो बढ़कर और 100 रुपे से उपर पहुँच गया अब उसमें यह क्या उतनी कम कटोती हो पाएगी यह बड़ा सवाल है कि जिस अनुपात में दाम बड़े हैं पेट्रोल और डीजल के क्या उस अनुपात में ये पेट्रोल डीजल के फरकार का दाम कम करेगी ये बड़ा सवाल है लेकिन आप देखेंगे कि जब बढ़ोतरी होती थी तो 25-30 पैसे कम से कम बढ़ोतरी होती थी प्रती दिन और उसे उपर 40-30 पैसे इस तरह की बढ़ोतरी होती थी लेकिन कटोती मे ये 15 पैसे और 20 पैसे के आसपास है अभी 70 वी तो ये अनुपात भी बढ़ता है कि नहीं इस पर नजर रहेगी और ये कब तक जारी रहता है ये भी देखना होगा तो इन सब बातों पर नजर रखनी पड़ेगी हाला कि ये जरूर है कि आप देखेंगे कि हाली में इसी मही अगस्त में एल्पीजी के दाम बढ़ाए हैं इन्होंने करेल वे जो सिलिंडर है उसकी कीमत पत्तीस रुपे बढ़ा दी और उसके साथ ही इन्होंने बहतर रुपे ग्यासा एक सिलिंडर पर बढ़ा दी तो कंपनिया एक ही है ये जो पैट्रोलियम और एल्पीजी का जो करती हैं इनका पूरा ट्रेड एक इन्हीं कंपनियों के जो तीन-चार कंपनिया है तो कि hence करकार के अधिन काम करती है इंडियन और उलिंड। पैट्रोलियम भारत पैट्रोलियम यहीं कंपनिया है जो ये काम करती है ये इसका तो तो उलमिला और देखा जाए नफ़ 70ras 호 away और इसको जोइन्ट अकाउंट में एक तरह से एक ही कमपनी के मुनाफिय में या गाटे में ये कैलकुलेट होता है तो इसको देखना होगा कि कमपनी एक हाथ से देती हैं दूसरे हाथ से ले ले लेती हैं तो एक बड़ा आपने अभी बाहर डाला है इसी महीने में जी वो हाथ मिलने वाली नहीं है जब सकती कोई बड़ा इसमें अमाउंट है उसमें कटवती ना हो तो ये देखनी होगी लेकिन सरकार की नीती ये भी है कि अगर धीरे-धीरे कम करेंगे जी तो कंपनियों को घटा नहीं होगा तो जी बीके देखे अगर अगर रहत भी जाए तो जी बीके देखे विपक्षी पार्टी लागतार घेरने को सरकार की कोशिश कर रही है लागतार प्रदर्शन भी किया जा रहा था तो चुनाव भी आने वाले है तो क्या इससे कुछ जोड़ा ज़ा रहा है आई उशी आपका सही सवाल है लेकिन आप देखेंगे कि कुछ दिन के लिए एवेपक्षी पार्टियों ने ये मोहिम चलाई थी ये अन्दोलन किये थे जब संसक्षतर चल रहा था मांसून का तो थोड़ा बहुत कुछ आवाज आई की जिस तरह से बीजेपी जब इपक् जानिया और देश की रासधानी दिल्ली में जो आंदोलन को किया करते थे जो मीडिया अटेंशन भी पाते थे तो वो उस तरह के आंदोलन करने में अभी विपक्ष नाकाम रहा है तो उस आंदोलन का असर माना जाए ये बिलकुल सही नहीं है और मुझे लगता है कि ये आं गौन की पात्राज्यों में आप चुनाव होने वाले हैं चुनावों में ये बड़ा मुझता नह्गाई का बन सकता है इसको लेकर गरूर ये संवेदंशील हो सकती है सरकार और इसको लेकर ये प्रयाप किये जा रहे हैं कि दीरे-धीरे और चुनाव करीब आने तक पेट् पेट्रोलियम जो कंपनियां उनको भी नुक्तान ज्यादा नहीं होगा जी तो यह तरीका हो सकता है बाकी यह है कि आगे क्या रुख रहेगा तरकार कार पेट्रोलियम कंपनियों का इस पर सब्सक्राइब नजर रहेगी आईशी जी शुक्रिया बिके तमाम जानकारी साजा क करने के लिए